आतंकियों के पनाहगाह पाकिस्तान को लेकर अमेरिका की इंटेलिजेंस एजेंसी के चीफ ने एक ऐसा खुलासा किया है जिसका सीधा असर भारत पर पड़ सकता है। अमेरिका के इंटेलिजेंस चीफ डैन कोट्स ने भारत को आगाह करते हुए कहा है कि पाकिस्तान समर्थित आतंकी संगठन भारत और अफगानिस्तान में आने वाले दिनों में आतंकी हमले जारी रखेंगे। कोट्स ने कहा है कि पाकिस्तान कुछ आतंकी संगठनों का समर्थन कर रहा है और ये बताने के लिए काफी है कि पाकिस्तान अपने देश में आतंकवाद को फलने फूलने में मदद कर रहा है। कोट्स ने इशारों इशारों में अमेरिका को भी आगाह करते हुए कि पाकिस्तान का ये रवैया निश्चित तौर पर तालिबान के खिलाफ आतंकवाद निरोधी अमेरिकी प्रयासों को भी विफल कर देगा। डैन कोट्स ने खुफिया मुद्दों पर सीनेट की सिलेक्ट कमेटी के सदस्यों को बताया, पाकिस्तान समर्थित आतंकवादी समूह भारत, अफगानिस्तान और अमेरिकी हितों के खिलाफ हमलों की योजना बनाने के साथ ही अंजाम देने के लिए पाकिस्तान में अपने पनाहगाहों का फायदा उठाना जारी रखेंगे।
हमारे सुरक्षा बल पूरी तरह से मजबूती के साथ ऐसी किसी भी आतंकवादी, ऐसी किसी भी राष्ट्रीय सुरक्षा को चुनौती देने वाली हरकत को निपटना जानते हैं और निपटते रहे हैं। इसलिए इस तरह की अगर किसी ने हरकत करने की कोशिश की तो उसको उसका जवाब मिलेगा।
वो अपने पॉलिटिकल मोटिव्स के लिए कुछ आतंकवादी संगठनों को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देता है और कुछ आतंकवादी संगठनों के खिलाफ वो काम कर रहा है, ऐसे दुनिया को दिखाता है वो। तो ये हमको ड्रामा पता है पाकिस्तान का। दूसरी चीज़ ऐसी कि पाकिस्तान में तो राज जो करता है वो पाकिस्तान की आर्मी है और पाकिस्तान की आईएसआई है। वहाँ की सरकार ये सिर्फ नाम के लिए सरकार होती है। तो पाकिस्तान की आर्मी और आईएसआई जो चाहेगी वही होगा। पाकिस्तान की आर्मी ये कभी नहीं चाहेगी कि भारत में शांति बनी रहे और भारत में कोई चीज़ होना। तो भारत के खिलाफ और भारत में आतंकवादी संगठनों को भेजना या आतंकवादियों को भेजना ये पाकिस्तान का एक बिजनेस हो गया है। तो इस चीज़ में कुछ अमेरिका ने नया नहीं कहा है। हाँ, कुछ नया अगर करना है तो वो करना होगा पूरी दुनिया ने, भारत ने और अमेरिका ने मिलकर। अगर आतंकवादी घटनाओं, आतंकवादी संगठनों को आपको बंद करवाना है तो आपको पाकिस्तान के खिलाफ सैंक्शंस इंपोज करने पड़ेंगे। अमेरिका सिर्फ बड़े बड़े दावे करते आ रहा है, दावों से कुछ नहीं होगा। कुछ कॉन्क्रीट कदम जब उठाएंगे तब हम वाकई में मानेंगे कि अमेरिका आतंकवाद के खिलाफ है। जरूरी यह है इन सब के बीच कि भारत की जो इंटेलिजेंस एजेंसीज है और भारत के सिक्योरिटी फोर्सेस, इनको बहुत सतर्क रहने की जरूरत है, क्योंकि हाल ही में हमारे जनरल इलेक्शंस होने वाले हैं, तो जाहिर है कि तब आतंकवादी हमलों की संभावना है। ये हमको इंटेलिजेंस सर्विसेज यूएस के इन्होंने बताया है। तो इस सब के खिलाफ हमें जरूर जागरूक रहना पड़ेगा, विजिलेंट रहना पड़ेगा हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस को और हमारे इंटेलिजेंस एजेंसीज को भी।
कोट्स और अन्य अमेरिकी खुफिया एजेंसियों के प्रमुख विश्वव्यापी खतरे पर अपने आकलन को लेकर खुफिया मुद्दों पर सीनेट की सिलेक्ट कमेटी के सामने पेश हुए थे, जिस दौरान उन्होंने ये रिपोर्ट पेश की। सिलेक्ट कमेटी के सामने पेश होने वाले प्रमुख लोगों में डैन कोट्स के अलावा हाल ही में भारत की अपनी यात्रा से लौटी CIA की director Gina Haspel, FBI director Christopher Wray और अमेरिकी रक्षा खुफिया एजेंसी के डायरेक्टर रॉबर्ट एशली भी शामिल थे। दक्षिणी एशिया पर की गई ये टिप्पणी अमेरिका खुफिया एजेंसियों के प्रमुख द्वारा 2019 में विश्वव्यापी खतरे पर उनके आकलन का एक हिस्सा था, जिसे कोट्स ने लिखित दस्तावेज के रूप में सिलेक्ट कमेटी के सामने पेश किया था। वहीं दूसरी तरफ कोट्स ने कहा कि भारत और पाकिस्तान के परमाणु कार्यक्रम के लगातार विकास एवं वृद्धि के कारण दक्षिण एशिया में परमाणु सुरक्षा से जुड़ी घटनाओं की आशंका बढ़ गई है। इसके अलावा उन्होंने सांसदों को बताया कि भारत और चीन के बीच इस वर्ष रिश्ते तनावपूर्ण रहने की आशंका है। उन्होंने कहा कि दोनों देशों के बीच रिश्ते सुधारने के भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग के प्रयासों के बावजूद उनके संबंधों में तनाव रहेगा। तो मतलब साफ है, अमेरिका ने भारत के पड़ोसी देशों पाकिस्तान और चीन को लेकर भारत समेत पूरे विश्व को सचेत कर दिया है। बता दें, अमेरिका कई बार पाकिस्तान को आतंकवाद पर फटकार लगा चुका है। तालिबान से बातचीत के मुद्दे पर भी अमेरिका पाकिस्तान के रुख से खुश नहीं है। वो पाकिस्तान को तालिबान से बातचीत में मध्यस्थ बनना चाहता है, लेकिन पाकिस्तान ने अब तक इस ओर कोई कदम नहीं उठाया है। ब्यूरो रिपोर्ट, bharat tak.